हलो गाइज, विलकम तो माई यूटूब चैनल गाइज देखो आज का जो हमाँ टॉपिक है वो क्या है? इंटीग्रेशन के उपर सौर्ट ट्रिक देखने वाले बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो होने वाला है क्योंकि आज के बाद आप लोग इस तरह के प्रावलम्स यहाँ पर देख सकते हो और भी प्रावलम्स हैं विदिन फाइज सेकेंड में इन सभी तरह के प्रावलम्स को सौर्ट कर लोगे कैसे? तो चलो इस सूपर ट्रिक को देखते हैं बट बिफोर विगिन प्ली सब्सक्राव तो मैं यूटूब चैनल और अब प्रेस बेल आइकन फॉर अपकमिंगी सौर्ट ट्रिक वीडियो और अनधर लॉंगर वीडियो नॉटिफिकेशन ओके तो गाइस देखो आप लोग इस सूपर ट्रिक को समझे इससे पहले क्या करते देखो एक कोश्चन मैं अपने सूपर ट्रिक से करता हूँ और आप लोग अपने ट्रेडिसल में से करो और देखते हैं दोनों में पहले कौन solve करते हैं फिर हम लोग क्या करेंगे इस super trick को देखेंगे so let's start देखो इसका जो answer हो जाएका वो क्या जाएगा बहुत है simple है וכ में इखो वो गया answer हो गया देखो हो गया answer है मेरा बहुत ही simple था ना आप भी ऐसे ही within seconds में कर लोगे इस तरह के problems को solve जी हम बिल्कुल सही सुन रहे हो within seconds में solve कर लोगे तो चलो कैसे करोगे अब हम लोग पहले क्या करते हैं इस trick को समझते हैं इसके बाद जो आगे के problems है उसे भी देखेंगे बहुत ही सिंपल है बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है वीडियो को पूरा देखोगे तो आप लोगों को integration में बहुत सारे integration के उपर में एक trick बना चुका हूँ तो इसलिए आज एक नया trick है वह देखते हैं तो चलो पहले इस super trick को समझते हैं फिर questions करेंगे तो गाइस देखो जब भी आपको integration कुछ इस तरह से मिले का a to the power mx plus minus b upon c to the power mx plus minus t dx जहाँ पर a, b, c, d क्या है constant value constant का मतलग क्या 1, 2, 3, 4, 5, 6 कुछ भी हो सकता है तो इस तरह के problems के लिए जहाँ पर इस form में integration का problem हो उसके लिए आप लोग को formula apply करके जो traditional method है उसे apply नहीं करन आप लोग को यह super trick देखना है तो देखो क्या है super trick जब भी आपको integration के इस form हो a to the power mx plus minus b upon c to the power mx plus minus t यहाँ पर भी plus minus जुखता है यहाँ पर भी ओके तो देखो जब इस form हो तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है इस तरह के integration में b upon d यहाँ पर देख रहे हो b upon d है तो b upon d लिख लो b d को यहाँ पर b upon d adjectives लिखो into में क्या कर दो यहाँ पर b के साथ x लिख दो ओके b upon d x plus यहाँ पर देखो a e to the power mx है क्या है a to the power mx means e की power क्या है mx यहाँ पर x के साथ जो कॉपिसेंट है उसे लिख लो one upon m देखो यहाँ पर one upon m into a d minus b c a d minus b c का क्या मतलब है a d minus b c यहाँ पर cross करके फिर subtract करना होता है a d minus b c हो गया अब देखो upon में क्या करना होता है c और d को multiply कर लो c और d को multiply कर लो देखो मैं explain कर रहाँ इसलिए आपको लंबा लग रहागा आप लोग जब इस पर practice कर लोगे दो तीन questions आप लोग का बिलकुल भी दिक्कत नहीं होग okay तो देखो explain कर रहाँ इसलिए ऐसा लग रहाँ फिर log mod लगाना होता है mod में क्या करना है denominator में जो है पूरा term लिख दो c e to the power mx plus minus d है तो plus minus यहाँ पर d plus c answer हो जाएगा कितना सिंपल है देख लो जब भी इस form integration हो b upon d x लगा दो plus 1 upon m 1 upon m कर दिए e के power x नहीं यहाँ पर x के स multiply कर लिए यहाँ पर denominator में जो दोनो constant value है उसे multiply कर लिया log denominator में जो पूर term है as it is लिख देख देख लो तो देखो अमारे पास जो पहला problem है क्या है 15 e to the power x plus 7 upon 8 e to the power x plus 6 dx किस form में है यह integration बताओ a e to the power x plus b upon c e to the power x plus d ओके इस form है और यहाँ पर मैं बताया था आपको यहाँ पर m भी लगा दो यहाँ पर m भी लगा दो तो यहाँ पर e to the power mx है तो इसके लिए क्या लिखाया था मैं bx upon d यहाँ पर फिर क्या था प्लस 1 upon m ad minus bc upon में क्या था cd log denominator में जो था पूरा उतार दो c e to the power mx plus d plus c यही था तो अभी यहाँ पर देखो यह जो प्रॉबलम है यह किस फॉर्म में है इसी फॉर्म में है a e to the power mx plus b upon c e to the power mx plus d m यहाँ पर क्या है 1 है हमारा ओके तो देखो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा b upon d तो b हमारा 7 d हमारा 6 to 7 by 6 x plus है तो यहाँ पर प्लस लिखना में तो यहाँ पर देखो 1 by m, 1 by m का मतल़ क्या है 1 upon m, m यहाँ पर क्या है e to the power mx, यहाँ पर 1 है तो 1 by 1 1 e होगा, ओके फिर a d minus b c upon c d, a d का क्या मतल़ हुआ है 156 जा a, यह हमारा a है, यह b है, यह c है, यह d है, a d मिन्स 156 जा 90, minus b c, 87 जा 56, तो 90 minus 56, 34 upon में क्या जाएगा बताब 48, क्योंकि 86 जा cd है, ओके अब यहाँ पर cancel out भी कर सकते है, आप लोग अगर करना चाहो तो, और इसके बाद log, denominator में जो है पूरा में उतर दिये, okay, simple था, अब देखो इसी तरीके से next problem हो क्या जाएगा, 8 by 5, क्योंकि यहाँ पर b by d है, x plus 1 by m m यहाँ पर क्या है, e to the power m x, तो 1 by 3, a d minus b c क्या मतलब है, 95 जा 45, minus 83 जा 24, तो 45 minus 24 कितना हो जाएगा बताओ, 21 upon में कितना हो जाएगा बताओ, c d, c d क्या मतलब है, यह हमारा a, b, c d है, c d हमारे क्या है, 15 log, यहाँ पर denominator में जो पूरा है, लिख दो, 3 e to the power 3 x plus 5 plus c, ओके, 7 जा, यहाँ पर 7 by 15 कर सकते, तो जब भी आपको इस तरह के problems दिखे, competitive exam है, बहुत ही simple होता है, कि आप लोगों के यह करना लिखना तो है नहीं, बस option देखोगे, इस तरह के problems है, ok, लगा दिया answer, ok, लेकिन जब आपको लोगो solve करना है subjective problems को, तब आप लोगों क्या कर सकते ह तो अपने traditional method से solve कर सकते हो, और साथ में क्या कर सकते हो, तो इस trick को apply करके, आप अपना answer check कर सकते है, यह है board exams वालों के लिए, जो competitive exam के लिए कर रहे है, उनके लिए यह trick बहुत ही helpful होगा, ok, तो देखो, अब हमारे पास next problem हो किया है, देखो, हमारे पास next problem हो किया है, minus 5 e to the power 6x plus 5 upon 4 e to the power 6x plus 9 ds, ok, बहुत ही simple है यह भी, किस form में है, a to the power mx plus b upon a हमारा है minus 5, b हमारा है 5, c हमारा है 4, और d हमारा है 9, तो क्या हो जाएगा हो ता, यह हो जाएगा bx upon d, तो b हमारा है 5 by 9, तो क्योंकि b upon d हो गया, x plus 1 by m, 1 by m हमारा क्या हो जाएगा, 1 upon m क्या है यहाप 6 e to the power mx, तो m हमारा क्या है 6 है, तो 1 by 6, ओके, अब क्या जाएगा, a d minus bc, a क्या हमारा minus 5 into 9, minus 45 और यहापर minus bc है, तो minus 20, तो minus 45 minus 20 कितना जाएगा बताओ, minus 65, ओके, यह हो गया हमारा, upon में क्या जाएगा, c d, c d का मतलब 9 forja, 36 log लगा दो, mod लगा दो, जो है पूरे नीच 6 x plus 9 plus c, आंसर हो गया, तो simple था, बहुत ही interesting trick है, इस तरह के problems आते हैं, competitive exams में, और आपके लिए बहुत ही helpful trick है, आप लोग बोड exam में भी इसकी मदब से, अगर आपको mcq मिल रहे हैं, तो फिर तो बहुत ही simple है, आप इस trick को apply करके solve करके बता दो, और subjective मिल रहे हैं तो solve करो और इस trick apply करके आप अपना answer check कर सकते हो, यह भी बहुत ही interesting हो सकता है, ओके, देखो आप लोग के लिए एक problem है, इसे आपको solve करना है, और solve करके आपको इसे comment section में इसका answer बताना है, ओके, बहुत ही helpful है, अब बताओगे कि इसे comment section में कैसे बताओगे, कोई बात में आप वीडियो है, integration के sort trick के ऊपर, और सारे वीडियो आपको playlist में मिल जाएंगे, बहुत सारे chapters के sort trick वीडियो में upload कर चुका हूँ, already more than 25 वीडियो में upload कर चुका हूँ, sort trick वाले, और भी करूँगा भी बहुत सारे trick में upload करने वाला हूँ, so I hope you have enjoyed this video, if yes then please subscribe to my YouTube channel, and also press the bell icon for the upcoming videos and notifications, so thank you for watching this video, bye bye